मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में ठंड का प्रचंड रूप देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मौसम विभाग की तरफ से Bihar के कई जिलों में शीतलहर को लेकर लगातार Alert जारी किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात राजधानी patna की करें तो राजधानी patna में भी मौसम का मिजाज बेहद ही बदल गया है। 14 और 15 तारीख को मौसम विभाग की तरफ से राजधानी patna समेत Bihar के 15 जिलों में येलो Alert जारी किया गया था। ये Alert जो है शीतलहर को लेकर जारी किया गया था। वहीं अगर हम कल की मौसम की बात करें तो कल राजधानी patna में मौसम का मिजाज जो है वो बेहद अलग रूप में दिखा, क्योंकि एक तरफ लोगों को शीतलहर सता रही थी तो वहीं दूसरी तरफ लोग धूप के लिए तरस रहे थे। अगर आज की मौसम की बात करें तो आज भी मौसम का हाल कुछ ऐसा ही रहने वाला है और आने वाले दिनों में मौसम का मिजाज क्या कुछ रहने वाला है, चलिए हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में चल रही शुष्क और बर्फीली हवाओं ने Bihar के लोगों को कपा दिया है। लगातार इनका प्रभाव बने रहने से कई जिलों में न्यूनतम और अधिकतम तापमान तेजी से गिरावट आई है। patna सहित राज्य के अधिकतर शहरों का न्यूनतम तापमान सामान्य से काफी नीचे आ गया। वहीं धूप के प्रभावी न होने से कनकनी की स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग की ओर से लोगों को सचेत रहने की सलाह दी गई है। patna सहित प्रदेश के 8 जिले में रविवार को भीषण शीत दिवस और शीत दिवस की चपेट में रहे हैं। राज्य के 22 शहरों के न्यूनतम तापमान में वृद्धि और 9 में गिरावट दर्ज की गई है। patna के न्यूनतम तापमान में सबसे अधिक 2.6 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई है। प्रदेश का सबसे ठंडा शहर सबौर रहा, जहां न्यूनतम तापमान 5 डिग्री पर आ गया, जबकि अधिकतम तापमान 17 डिग्री दर्ज किया गया। patna सहित 19 शहरों के अधिकतम तापमान में वृद्धि और 12 में गिरावट आई है। इनमें से खगड़िया में सबसे अधिक 3.4 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई है। प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से मोतिहारी में दर्ज किया गया। इन जिलों में शीत दिवस patna भीषण शीत दिवस की चपेट में रहा है। शेखपुरा, जमुई, बक्सर, बांका, समस्तीपुर, सहरसा और किशनगंज में शीत दिवस रहा है। पूर्णिया में बहुत घना, पश्चिमी चंपारण में घना और patna सहित अधिकतर शहरों में सुबह के मध्य स्तर का कोहरा छाया रहा, जिससे वाहन चालकों को काफी ज्यादा परेशानी हुई। एक तरफ जहां मौसम विभाग की तरफ से आने वाले दिनों में Bihar के और भी जिलों में मौसम को लेकर Alert जारी किए गए हैं, साथ ही साथ Bihar के कुछ जिलों में बारिश को लेकर भी मौसम विभाग ने जानकारी दी है। मौसम विभाग ने बताया है कि आने वाले दिनों में बारिश भी देखने को मिल सकती है। आने वाले दिनों में मौसम का मिजाज कैसा रहने वाला है, हम आपको अपने वीडियो के जरिए अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही।